हेलो फ्रेंड्स अमित कुमार डायरीज में आपका एक बार फिर स्वागत है फ्रेंड्स आपने अगर मेरे पिछले व्लॉक्स देखे होंगे तो मैं हूँ इस वक्त अपने गाउं में अपने घर में बॉंबे से मैं आ गिया था और आज मैं निकल रहा हूँ उत्रा खंड जा जाएंगे शायद हरिदवार रिशी केज देखेंगे जहां-जहां बन पड़ेगा बहुत ही फ्लेक्सिबल प्लान बनाया है और जितना शरीर साथ देगा सिच्वेशन जैसी साथ देंगी उतना घूमेंगे और क्योंकि मुझे ट्रेकिंग हो गया भी वहां बहुत सारी करन जाएंगे और दिल्ली से फिर देरादून कानपुर से डायेक्ट देरादून की ट्रेने बंद है कुविट के वजए से इसलिए वाया दिल्ली जाना पड़ रहा है और फिर उसके आगी जैसे जैसे जर्नी रहेगी तो आप साथ में डिस्चली बने रहेंगे तो बस समान प और पैकिंग हो गई है और बस अब निकलते हैं अब निकलते हैं बस यह कान पर पहुच गई है यह मैंने रिक्षे में बैठ गया हूँ शेरिंग में पांच रुपए सावारी लेते हैं और घंटागर छोड़ देंगे और घंटागर के सामने ही कान पर स्टेशन है लेफ्ट हंड साइड पर अंदर बस स्टेंड है जकरकटी बस स्टेंड बोलते हैं मैं यहाँ पर टाडवी चोरहा में उतर गया हूँ क्योंकि मुझे सीधे जाना है स्टेशन जाना है पूरी दिन ऑफिस के काम लिफ्टाता रहा और पैकिंग की भी टेल संती तो बहुत भागम भाग रही बस में बैठते ही नीद आ गए और जब कान पर बस स्ट बढ़ना खाने और हम आये हैं कानपूर की बहुत एक पुरानी दुकान है पृष्णा पराथा बंडार वहां पर आये हैं और यह पराथे मेरे आ गये हैं इनका बड़ा ही ट्रेडिशनल खाना रहता है यह आलू और बड़ी की सबजी मीठी चट्नी बैगन का बरता आलू क पराथे यह चार पराथे साथ रुपए के हैं 15-20 साल से मैं खा रहा हूं और मैंने आठ रुपए या बारा रुपए ऐसे से कुछ खाया था धीरी-दीरे अभी यह साथ रुपए के हो गया है कि वजतिते हैं और कि वभी पॉराना टेस्ट जो हमेशा रहता है यहां पर और बहुत इलाजवाद परेश रहता हैं और चुट रहते हैं यह रहती हैं गीखे सोंदा नें भी अपन घी का सोनापन रहता है और यह चट्नी तो मे dernière है छेटनी हो कि कर दनाप हा है अजिए एकाल को आड़ा है जिना भावा जाड़ा किसे लिए लिए अज़ आड़ा किर लिए ते लिए यह चर्टर साल पुरानी दुफान है यह मारे बाबाजी ने सुरू करी थी वारे पापा दुपहर में बैठता है इस रिशन तोष्कुमार्टी गुपता और लोग साम पोर क्या तामिंग क्या है यह पराथा वही सुबह साढे नौ दस दस बजे के अस-पास चालो होता है और राथ में दस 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 बजे के अस चलने वाली गुदा आप ही का अप एस की वालर को लोग फुछ नहीं चूड़े वाल्यवारे उला और वही बंते फिझा आपलोग यह ओंड़ यह तो मैंने पिया हुआ है मेरे को यहाद है दूले राजा फिल्म रिलीज हुई थी और यहां पर हीर पहले सुस्समें सबसे बड़ी टॉकिज भई हुआ करती थी तो दूद्ध पी करके यहां से फिर मैं और पापा और यह खा करके दूले राजा देखने गए थे और 14 अगस्त ता तो जंडेंडे बिगने लगते हैं तो अब भाईये ने दी है प्यार से दी है तो खाना होगा अनीडियू बहुत ही फेमस मताई है आंकि और भाईये बता रहे हैं पहले है आपर दूद डाला जाता था और अब दूद नहीं डालते हैं जब फुराने कास्वान हमी है बढ़िया गरी बहुत घजब कराणा है जब आपक्षा नहीं बाते कादी तुमने या इसती मत थोड़ी है पचान सो जाल पुराने जगाले अप는 एक डेणी को तासी ते आप अपने वाले देली गाले वाले भाषा है अपने किया है थे सब्सक्राइब गाया थे किया किया थे थे तो बूबलम हां आपसा बोगे ही तो हम कर दो खिर रहाए है थे थेली आपने क्या हुआ है कानपूर कि पातचीत का हम् लोग पताई रहा है करना पहां भूराने डार था कैनपूर एक जलींजा से शीन जाघने के इarlo Ya जली दिए हैं सी निखर सकते निकल पड़े हो गहां सेरिय पेडल जा रहे हैं कोपी ये हां से 300 मीटर ही यह है कानपूर स्टेशन तो वहां पहुशते हैं पहुशते पहुशते साढ़े दस बच जाएगा एक गंड़े बाद अपनी ट्रेन है दिल्ली की आज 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 पांज एक अधर नंबर शोट दो पांज शे पांज दर्मंगा टे नहीं देखें कानपूर स्टेशन पहुशने के साथ ही हो गया एक बहुत बड़ा पोपट मुझे बहुत तेज बुखार आ गया बैग में पैरा सीटा माल थी तो मैंने निकाली खाई और दवा खा करके मैं धीरे-धीरे प्लेटफार्म नंबर वन की तरफ चलने लगा प्लेटफार्म नंब मारी ट्रेन प्लेटफार्म पर आगर लग गई श्रम शक्ति एक्सप्रेस कानपूर सही बनकर चलती है और इसका डिपार्चर है ग्यारा बच कर पचास मिनट इस बीच मैं सोसता रहा कि ट्रेन पकड़ूं या छोड़ दूं पकड़ूं या छोड़ दूं और कोविड-19 का साथी साथ डेंगू का जो प्रको फैला हुआ है उसके चलते जो दिमाग में डर है वो बढ़ता चला जा रहा था मुझे दवा खाय सवा घंटे हो गए थे इसके बाद भी शरीर दर्द और बुखार में कुछ भी आराम नहीं मिला था ऐसे मैं भारी मन से मैंने उत्रा काम कैंसल करना पड़ा वहां से सीधे घर लौट करके आया और अगले दिन मैंने कोविड-19 का टेस्ट कराया कोविड-19 निगेटिव आया और जो शरीर दर्द था बुखार था वो भी अगले दिन थोड़ा हलका रहा और शाम तक वो भी सही हो गया फिर सब कुछ नॉर्मल हो गया तो इसी तरह मेरा जो ये ट्रिप था उत्राखंड का वो स्टार्ट होने के साथ ही धड़ाम हो गया लेकिन कोई नहीं जब बाबा भोले नाद बुलाएंगे तो पहुच जाएंगे हिमालय की गोद में इसी के साथ ही इस वीडियो को भी यहां पर ही खत्म करते हैं अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिये मैं यहां पर गुमकड़ी की वीडियो डालता रहता हूं और अगर आप यह वीडियो फेस्बुक में देख रहे हैं तो फेस्बुक में भी मेरे पेज का नाम है अमित कुमार डाइरीस तो उसे लाइक कर सकते हैं फॉल जाल दखिये गा